श्री गनेशाय नमहा, नमशकार दोस्तों, ये राशी फल चंद्र राशी पर आधारित है, चंद्रमा मन का कारक है, हमारे मन पर जो भी उथार चड़ाव आते है, वो चंद्रमा की स्तिति ले कर आती है, और इस वज़े से चंद्रमा की पोजिशन हमारे रोज की जीवन को बह परिणाम ला रहे है, दोस्तों आज चंद्रमा की स्तिति आपकी कुंडली में बहुत बढ़िया रहेगी, आज चंद्रमा आपकी कुंडली में भागय स्थान में है, यानि नौवे स्थान में रहेंगे, इस वज़े से चंद्रमा का आप पर सकारात्मक परिणाम दिखेगा इस दिन आप शांत रहोगे, स्थिर रहोगे, उरजावान रहोगे और आपको दिन भर प्रसंदता की अनुभुती रहेगी ये दिन आपके लिए अपने परिवार जनों के साथ किसी टूर पर या किसी यात्रा पर जाने की प्लानिंग करने के लिए काफी अच्छा है इस दिन यात्रा है करना भी आपके लिए काफी शुब रहेगा, लाबदायक रहेगा अपने कारोबार से सम्मंदीत या ओपिस से सम्मंदीत यात्रा भी कर सकते है और कोई परसनल टूर भी आप अरेंज करते है तो आपके लिए ये समय बहुत बढ़िया रहेगा लेकिन इस समय में आपको समय की कमी रह सकती है, हो सकता है यात्रा के लिए या कई जाने का प्लान तो हो लेकिन आप समय ना निकाल पाए ये संभाव ना भी बनी हुई है, अगर करियर की बात करें तो ये समय आपके लिए काफी बिजी रहेगा काम का बोजा ज्यादा रहेगा, कोई एक्स्ट्रा काम भी करना आपको इस समय में पढ़ सकता है लेकिन ये चीजे आपके लिए आसान होगी, ये सारे काम आप आसानी से कर पाओगे स्टूडन्स के लिए भी ये दिन काफी अच्छा रहने वाला है, स्टूडन्स को अच्छे समाचार इस समय में मिल सकते है स्टूडन्स को अपनी मेहनत का पूरा फल मिलने की संभावना बनी हुई है बिजनेस करने वालों के लिए भी आज का दिन अच्छा रहेगा बिजनेस में अच्छे रिजर्ट्स मिलेंगे करीब करीब सारी चीजे आप एके हिसाब से होती हुई दिखाई दे रही है भविश में अगर आपको कोई नया व्यापार शुरू करना है तो उसकी प्लानिंग कर सकते है नया व्यापार इस समय में शुरू करने की योग भी बन रहे है इसलिए डट कर मेहनत करे सब कुछ मेहनत से मिलता है कामों से मिलता है भाग्य के भरो से बैटने वालों को कभी कुछ भी नहीं मिलता लेकिन मेहनत का फल अवश्य मिलता है इसलिए प्रयास करना हमारे हाथ में है आप प्रयास जरूर करें आगे दिन अच्छे है इस समय में आपके जीवन में सफलता पाने के काफी अच्छे मोके आपको मिल सकते है उन मोकों का लाभ आपको उठाना होगा अगर personal life की बात करते हैं, love life की बात करें, तो love life के लिए आपके सितारे इस समय में स्थीरता वशान्ती फैला रहे हैं love life के लिए दिन बहुत अच्छा रहेगा, समय थोड़ा busy चल रहा है, फिर भी 7 वक्त गुजारने के लिए समय अच्छा है पार्टर के साथ कोई जगडा या मनमुटाव है, तो वो इस समय में दूर हो सकता है positive सोच रखकर जीवन में आगे बढ़े सपलता मिलेगी आपके family में घर परिवार में आनंद और उत्साह भरा माहोल रहेगा, ये समय काफी अच्छा रहेगा, खुल कर मोज मस्ती करने का समय है इसे ऐसे ही ना गवाए जीवन का पूरा आनंद उठाने की कोशिश जरूर करे इस समय में आप जीवन में आगे बढ़े, भागे भी आपको पूरी तरे से साथ देही रहा है अगर स्वास्त की बात करते हैं, तो इस दिन आपका स्वास्त भी अच्छा रहेगा स्वास्त के लिए दिन पूरी तरे से सकारत्मक है मानसिक तोर पर आप फिट रहेंगे फिजिकली भी आज आपकी सेहत बढ़िया रहेगी इसलिए आज आपका दिन बहुत अच्छा गुजरने वाला है पुरानी परेशानिया कम होती नजर आएगी कुछ सेहत से जुड़े प्रॉब्लेम्स जो काफी समय से सता रहे थे उनमें भी आपको आराम इस समय में मिल सकता है इस दिन पीले रंग का इस्तिमाल करना आपके लिए अच्छा रहेगा और इस दिन तीन आंग आपके लिए लकी साबित हो सकता है दोस्तो ये राशी फल चंद्र राशी पर आधरित है कभी कभी हमारी परसनल कुडली में बाकी ग्रहों की पोजिशन कुछ इस तरह की होती है कि आपके राशी फल परेणाम में बदलाव दिख सकता है इसलिए राशी फल को एक मारगदर्शन के तोर पर लिया जाए तो ज्यादा अच्छा रहेगा दोस्तो सभी राशी के लोगों के लिए जीवन में आगे बढ़ने के लिए कुछ जरूरी बाते वीडियो में आगे बताई गई है तो वीडियो आगे जरूर देखे व्यक्ति को अपने जीवन में सफल होने के लिए मेहनत के साथ साथ भाग्य का साथ होना भी बहुत ही आवश्यक होता है अगर व्यक्ति का भाग्य उसका साथ देता है तो कम मेहनत में ही अधिक सफलता प्राप्त होती है परन्तु कई बार ऐसा देखा गया है कि व्यक्ति की जीवन में कई ऐसी घटनाए घटित होती है जिसकी वज़े से उसको बहुत सारी परिशानियों का सामना करना पड़ता है और इस स्थिति में व्यक्ति को बिलकुल भी समझ नहीं आता कि ऐसा क्यों हो रहा है दरसल आपके घर में ही कुछ ऐसी चीजे होती है जो हमारे भाग्य को प्रभावित करती है हमारे जीवन को प्रभावित करती है और उन चीजों के आसपास होते हुए भी हमें वो चीजे नजर नहीं आती वह चीजे हमारे चारों तरफ एक अजीब सा घेरा बना कर रखती है परन्तु हम उसको नहीं देख पाते इन चीजों से हमारे घर में और हमारे जीवन में नकारत्मक्ता फैलती है जिसकी वज़े से हमें नुकसान उठाना पड़ता है हम पूरी तरे से कंगाल हो सकते है हम सोचते हैं हमारे जीवन में हमारी ग्रोथ नहीं हो रही है लेकिन हम इन चीजों पर ध्यान नहीं देते तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान देना जरूरी है और वो चीजे अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ अगर आप कही बाहर से आते हैं और अपने जूते चपल इधर उधर कही भी उतार देते हैं तो ये अशुब होता है क्योंकि इधर उधर जूते चपल उतारने की आदत की वज़े से आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में रुकावटे उत्पन होती है इससे उन्नती में बाधा आती है इसलिए आप अपने जूते चपलों को उनकी जगय पर ठीक प्रकार से रखे दोस्तो काफी लोगों को इस तरह की आदत होती है कही से भी बाहर से आती है कही भी जूते चपल फेक देते है कही पर भी उतार देते है कुछ-कुछ लोग तो घर के एंट्री के में डोर के सामने ही जूते चपल डाइरेक्ली उतार देते है ये तो बहुत ही गलत है साथ ही कुछ लोग जूते चपल उल्टे रख देते हैं उस पर ध्यान नहीं देते लेकिन इन चीजों पर ध्यान देना बहुत जरूरी होता है और जूते चपल हमारी जीवन को बहुत ज्यादा प्रभावित करते हैं दोस्तो ध्यान रखे जूते चपल हमेशा साप सूत्रे रखे और उनको उनकी जगए पर रखे उनके लिए एक स्थान बनाए उस स्थान पर रखे अगर कोई व्यवस्था उनके लिए की है तो बहुत ही अच्छी बात है वहाँ पर उने रखे साप सूत्रा रखे जूते चप उस तो एक और बात है जिस पर आपको ध्यान देना बहुत जरूरी होता है हमारे घर के चट के उपर जिन चीजों का हमें काम नहीं होता है उन्हें हम घर के चट के उपर रख देते हैं ऐसा करते करते देखेंगे तो घर के चट के उपर कबार जमा दिखता है जी हाँ जो जीजे बहुती गहरा negative effect डालती है इसलिए हमारे घर के उपर का जो भी area है वो पूरी तरह से साप सुत्रा रखें जी हां साप सुत्रा रखना है और एक भी बिना काम की चीज हमारे घर के उपर नहीं रखनी है दोस्तों नहीं तो हम जीवन में मेहनत करते ही रहेंगे और हम ज पूरी तरह से साप सुत्रा रखे, क्लीन रखे, साथी दोस्तों हम हमेशा देखते हैं, घर के उपर जाने के लिए जो सीडिया है, उन सीडियों के नीचे जो जगा होती है, वहाँ पर सामान हमेशा रख दिया जाता है, वो जगाई ऐसी है कि सामान को खीची लेती है, वहाँ पर आपको कुछ ना कुछ सामान मिलेगा ही, जिन लोगों को पता नहीं है, उनके घर आपको सामान मिलेगा ही, लेकिन जिने पता है, वो लोग हमेशा सीडियों के नीचे की जगाय साप सुत्री रखते हैं, और एक भी वहाँ पर आपको नहीं मिलेगी क्योंकि अगर हम सीडियों के नीचे सामान रखते हैं तो हमारी उन्नती होना बहुत ही मुश्किल है जी हाँ सीडियों के नीचे कूडा कच्रा कबार अगर हम जमा करके रखते हैं कोई भी सामान रख देते हैं तो उस वज़े से मालक्ष्मी हम पर प्रसंद नहीं होती मालक्ष्मी हमारे घर में आने की संभावना बहुत ज्यादा कम हो जाती है तो दोस्तों इन चीजों पर ध्यान रखे हमारे घर की सीडिया होती है उनकी नीचे की जगा हमेशा साप सुत्री रखे क्लीन रखे साथी दोस्तों अगर आपके घर में ऐसी कोई चीज मोजूद है जिसका आपको काम नहीं है जैसे टूटे-फूटे बरतन, आईना, तस्वीरे, इलेक्ट्रोनिक सामान, सोफा, कुरसी, टेबल, पलंग, घडी, जाडू, गमला इत्या दी तो आप इन सामानों को अपने घर से तुरंथी बाहर निकाल दीजिए वरना इससे आपको बहुत बड़ी परिशानी हो सकती है आपको ये चीजे कंगाल बना सकती है तो घर में ऐसी चीजों का मोजूद होना शुब नहीं माना गया है इससे धनकी देवी माता लक्षमी जी का प्रवेश घर में नहीं होता है इन चीजों से आपके घर में नकारात्मक उर्जा का संचार होता है और जिस वज़े से व्यक्ति को मानसिक समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है व्यक्ति के मन में चिड़शेडा हट होती है और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा आने लगता है आप जो भी कार्य करते हैं उसमें आपका मन नहीं लग पाता है इस व्यक्ति का जीवन घर में मोजूद इन चीजों की वज़े से अंदकार में डूबने लगता है इसलिए आपको घर में बिना काम की चीजे कूड़ा कचिरा नहीं रखना है दोस्तों एक और खास बात है हमारे घर में मकडी का अगर जाला है तो वो बिलकुल भी शुब नहीं है जी हाँ वो अशुब माना जाता है घर में मकडी का जाला होना अशुब है इससे आपके अच्छे दिन भी बूरे दिनों में बदल सकते है क्योंकि मकडी अपना जाल श इससे सकारत्मक उर्जा का नाश होना शुरू हो जाता है और घर में नकारत्मक उर्जा बहुत ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए आप अपने घर को हमेशा साफ सुत्रा रखे कम से कम एक महिने में अपने घर के हर कोने की साफ सपाई जरूर करे जी हाँ वैसे तो एक हपते मे साप सपाई करनी ही चाहिए लेकिन ना हो सके तो एक महिने में तो आपको घर पूरी तरे से साप करना चाहिए और मकडी के जालों को खास करके अपने घर में बिल्कुल भी पना न दे दोस्तो मुख्यद्वार भी हमेशा साप सुतरा रखे मुख्यदार मुख्यद्वार को हमेशा सजाया जाता है क्योंकि मुख्यद्वार से ही हमारे घर में लक्षमी का प्रवेश होता है तो मुख्यद्वार को साफ सुत्रा रखे और सजा कर रखे तो बहुत अच्छा रहेगा इससे मानसीक रोग और घर की परिशानिया दूर हो जाएगी धन की कोई कमी नहीं रहेगी और इसके साथ साथ आएके नए स्तोत भी खुलने लगेंगे इसे के साथ और कुछ चीजे है जैसे टूटी फूटी जो भगवान की मुर्तिया होती है वो हमारे घर में नहीं रखनी चाहिए साथ ही जो भगवान के पुराने फोटो है जो जमा करके रखे हुए होते है तो दोस्तों वो चीजे नहीं रखनी चाहिए जो भगवान के फोटो या भगवान की मुर्तिया जो घर के मंदिर में है बस वहां तक सिमीत है अगर आपके घर के शोकेस में भी वो मुर्थिया रखी है कुछ फोटो रखे थे उन्हें भी साफ करते रहना चाहिए जिन चीजों को हम मेंटे नहीं कर पातें utor उन चीजों को घर से हटा देना ही आपके लिए अच्छा रहेगा साथ ही दोस्तों कुछ तस्वीरे है जैसे डूपते नाव की तस्वीर या फिर जगडे की तस्वीर या फिर कुछ ऐसी तस्वीरे होती है जो देखते ही हमें समझ में आ जाता है कि ये तस्वीर negativity दर्शा रही है इस तरह की तस्वीर भी आपको आपके घर में नहीं रखनी है जी हाँ इस तरह की तस्वीर लगाने से भी हमारे जीवन में उसी तरह की घटनाए गटित होना शुरू हो जाता है हर एक चीज हमारे घर की हम पर प्रभाव डाल रही है तो इन चीजों को ध्यान में आपको रखना होगा तो दोस्तों कुछ ऐसे चोटे मोठे बदलाव करके हम हमारे जीवन में खुशिया ला सकते हैं तरक्की ला सकते हैं धन ला सकते हैं मा लक्ष्मी जी का प्रवेश हमारे घर में हो सकता है तो इन चीजों को जरूर आजमाए इस तरह के बदलाव आप आपके घर में जरूर करें धन्यवाद